हेलो फ्रेंट्स मैं दीपा मेरे किचिन में आपका स्वागत है तो आज मैं आपके लिए लेकर कहीं हूँ प्योर हल्दी पाउडर घर पर बनाना वह भी 10 मिनट में तो चलिए मैं बताती हूँ इसको कैसे बनाना है और अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो प्लीज होता है वह नहीं निकलता तो मैं यहां पांच मिट के लिए इसको रोस कर लेती हूँ गैस की फ्लेम को यहां पर मीडियम ही रखना है पांच मिट तक ऐसे भूने से इसका जो एक्स्ट्रा मोईचर वह निकल जाएगा और हल्दी का फाइन पाउडर बन पाएगा तो चलिए यहां पर हल्दी रोस्ट हो चुकिए मैं इसको ठंडा होने के लिए रख देती हूँ यहां पर हल्दी ठंडी हो चुकिए हम इसको खलर में डाल लेती हूँ खलर में डाल करके मैं उसके चुट चुट चुटे कर लोंगे इससे इसको पीसने में आसानी होगी इस तरीके से म के फाइदा रहता है कि हल्दी को कूटने में आसानी होती है और इसका पाउडर भी बहुत अच्छा बनता है तो देखिए मैंने यह पर हल्दी को कूट लिया है ऐसे कूटने के बाद अब मैं इसको मिक्सी में पीस लोंगी अगर हम इसको रोस्ट नहीं करते हैं तो जो इसका मोश्चर होता है उसके वेसे कूटने में भी दिक्कत आती है और पीसने में भी दिक्कत आती है और उसका पाउडर नहीं हो पाता है हम इसको निकाल लेती हूं जार में अब यह आसानी से पिस जाएगी थोड़ा से चलाया अब बीच में मैं इसको चेक कर लेती हूं देखि यह हलकी दरदरी रह गई अभी तो मैं एक बार और चला देते हूं इस तरीके से अगर आप पाउडर बनाएंगे बहुत अच्छा पाउडर होगा और प्योर हल्दी मिलेगी आपको मार्केट से जो हम हल्दी लेते हैं जा किसी भी अच्छे ब्रैंड के लिए लें लेकर उसम जान लेती हूं देखिए कितना अच्छा पाउडर हुआ है इसका वेस्ट बिल्कुल जरा सा निकलेगा बहुत ही अच्छे से पिसी है यह जो एक्स्ट्रा बचा है इसको आप चोटे बाले जार में डाल करके पीसकी रख सकते हैं इसको यूज कर सकते हैं इसको फैंके नही आजकर इतनी मुलावट आगई है हर चीज में कि हम लोग मुलावट की चीज़ों से बची नहीं सकते लिए कि कुछी है हमारे बस में होती हैं जिन से हम बच सकते हैं तो क्यों ना हम कुछ मसाले हैं जैसे किचिन के उनको खुदी घर पर पीसें साबत हल्दी का पाउडर कर हैं मिलावट की चीज़ों से सबस्क्राइब सब्सक्राइब अगर आपको यूद कर सकते हैं लेकिन फार फेस पैक मैं यूच्व करते हैं या खाने में यूज करते हैं इस तरीके से हल्दी पाॉडर फ़ नाये और इसका यूज करें और अगर आपको मीरी वीडियो पसना तो प्लीज आमेरे चनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू करें थेंक यू